नमस्कार दोस्तों, मैं कुंदन शर्मा आप लोगों को फिर से वेलकम करता हूं अपने चैनल YMW solution में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप करीम का फ्रेंचाइजी लेके Mughlai restaurant कैसे ओपन कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आपने करीम ओरिजिनल फ्रॉम दिल्ली सिक्स का Mughlai restaurant बहुत जगह पे देखा होगा। ये दिल्ली की हंड्रेड इयर्स लेगेसी ब्रांड्स है। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि आप करीम का फ्रेंचाइजी लेके Mughlai restaurant कैसे ओपन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंत तक बने रहेगा, क्योंकि फ्रेंड्स मैं नहीं चाहता कि आप लोग इस वीडियो की कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिस कर दे। और फ्रेंड चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कीजिए, ताकि फ्रेंड जितने भी मेरे नए नए वीडियो उसकी नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों, बिना लेट किए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड, सबसे पहले बता दूं कि करीम जो है हंड्रेड ईयर लेगेसी ब्रांड है दिल्ली का, और इस कंपनी का जो फॉर्मेशन है वो उन्नीस सौ ग्यारह में हुआ था, और अभी के समय में इनके फोर्थ जनरेशन जो है करीम को देख रहे हैं। और इनके डायरेक्टर के बारे में बात करें तो फ्रेंड्स, इनके जो वर्तमान डायरेक्टर है वो जैन उल अबेदिन है, और इनका जो हेड ऑफिस है न्यू दिल्ली में है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको कंपनी के बारे में ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप इनके ऑफिशियल Website Karim hotels dot com पे जाकर जो है आप इनके बारे में और भी जानकारी ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आप लोगों के लिए फ्रेंचाइजी का अपॉर्चुनिटी लेके आया हूँ। अगर आप यहाँ पे करीम ओरिजिनल फ्रॉम दिल्ली सिक्स का फ्रेंचाइजी लेके Mughlai restaurant ओपन करना चाहते हैं तो फ्रेंड्स ये बिजनेस अपॉर्चुनिटी आप लोगों के लिए। तो अभी करीम जो है पूरे पैन इंडिया जो है अपना फ्रेंचाइजी पार्टनर सर्च करे जो कि फोफो मॉडल पे काम कर सके। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप लोगों के पास में अपॉर्चुनिटी है। अगर आप करीम का फ्रेंचाइजी लेके Mughlai restaurant ओपन करना चाहते हैं तो फ्रेंड्स आप इस फ्रेंचाइजी को कंसिडर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले है यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि अभी करीम जो है कितने बिजनेस मॉडल के साथ में जो है आप लोगों को फ्रेंचाइजी ऑफर करिए। फ्रेंड्स, अभी करीम जो है आप लोगों के लिए तीन बिजनेस मॉडल लेकर आई है। यहाँ पे जो सबसे पहला बिजनेस मॉडल है क्यू एस आर का है, यानी क्विक सर्विस restaurant का है। इसके बाद जो दूसरा बिजनेस मॉडल है फाइन डाइन का है। देन इसके बाद जो तीसरा मॉडल है प्रीमियम फाइन डाइन का है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आगे हम लोग पूरा डिटेल में देखेंगे तीनों बिजनेस मॉडल के बारे में कि आपको क्या इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, कितना स्पेस एरिया का रिक्वायरमेंट है और आप कितना प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ से डायरेक्टली हम लोग अपने लैपटॉप स्क्रीन पे चलेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सबसे पहला यहाँ पे जो बिजनेस मॉडल है करीम का क्यू एस आर का है, यानी कि क्विक सर्विस restaurant. यहाँ पे आप सिर्फ टेक अवे सर्विस आप प्रोवाइड कर सकते हैं अपने आउटलेट से। ये जो आपका क्यू एस आर मॉडल है आप फूड कोर्ट एरिया में भी ओपन कर सकते हैं, बिग रिटेल कॉम्प्लेक्स में भी ओपन कर सकते हैं या मॉल में भी आप ओपन कर सकते हैं। इसके लिए जो एरिया का रिक्वायरमेंट है पाँच सौ से लेकर छह सौ स्क्वायर फीट एरिया का रिक्वायरमेंट रहेगा। यहाँ पे आठ से दस सीटर जो है आप अरेंजमेंट कर सकते हैं। देन इसके अलावा यहाँ पे किचन स्पेस जो है चार सौ स्क्वायर फीट यहाँ पे रिक्वायर्ड है, ठीक है। यहाँ पे डाइनिंग स्पेस की बात करें तो आप हंड्रेड से लेके टू हंड्रेड स्क्वायर फीट में जो है आप डाइनिंग स्पेस जो है आप वहाँ पे अरेंज कर सकते हैं। इसके बाद जो दूसरा बिजनेस मॉडल है यहाँ पे फाइन डाइन का है। फाइन डाइन भी जो है हाई स्ट्रीट मार्केट में आप ओपन कर सकते हैं, मॉल में ओपन कर सकते हैं, रिटेल कॉम्प्लेक्स में ओपन कर सकते हैं। इसके अलावा आप फूड जॉइंट एरिया में भी ओपन कर सकते हैं। इसके अलावा आप कोई इंडिविजुअल शॉप में ओपन करना चाहते हैं तो फ्रेंड्स आप वहां पे भी ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे जो एरिया का रिक्वायर्ड है आपको हज़ार स्क्वायर फीट से लेके पंद्रह सौ स्क्वायर फीट एरिया आपके पास में होना चाहिए। और यहाँ पे जो सीटिंग अरेंजमेंट है आपको पैंतीस से 40 सीटिंग का जो है अरेंजमेंट वहाँ पे करना पड़ेगा। और किचन स्पेस जो है यहाँ पे साढ़े चार सौ स्क्वायर फीट का होगा और यहाँ पे जो डाइनिंग स्पेस है आपको 550 से लेके 1050 स्क्वायर फीट का आपको यहाँ पे लगने वाला है। इसके बाद करीम का हम लोग थर्ड बिजनेस मॉडल देखेंगे, प्रीमियम फाइन डाइन का। ये जो आपका बिजनेस मॉडल है आप हाई स्ट्रीट मार्केट में ओपन कर सकते हैं, मॉल में भी, रिटेल कॉम्प्लेक्स में भी, फूड जॉइंट एरिया में भी ओपन कर सकते हैं। इसके अलावा आप हाईवेज में भी ओपन कर सकते हैं। इसके लिए जो एरिया रिक्वायर्ड है मोर देन 2000 स्क्वायर फीट का है। अगर आपके पास में 2000 या 2500 या 3000 स्क्वायर फीट एरिया तो वहाँ पे जो है आप प्रीमियम फाइन डाइन जो है करीम का ओपन कर सकते हैं, जहाँ पे सीटिंग कैपेसिटी जो है 60 से 70 लोगों की होगी। ठीक है, यहाँ पे जो किचन स्पेस रहेगा 500 स्क्वायर फीट एरिया में जो है किचन स्पेस रहेगा और यहाँ पे जो डाइनिंग स्पेस है आपको मोर देन 1500 स्क्वायर फीट का रिक्वायर्ड रहेगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप लोगों को मालूम हो गया कि यहाँ पे करीम जो तीन बिजनेस मॉडल लेके आई है इसके लिए आपको कितना स्पेस एरिया का रिक्वायर्ड रहेगा। तो अब हम लोग बात करेंगे कि आपको यहाँ पे तीनों बिजनेस मॉडल के लिए जो है आपको टोटल इन्वेस्टमेंट कितना करना पड़ेगा। फ्रेंड्स यहाँ पे मैं इन्वेस्टमेंट को पूरा बाइफर्केट करके बताया हूँ कि आपको क्या इन्वेस्टमेंट कहाँ कहाँ कितना करना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स आप लोग इसको ध्यान से देखिए। फ्रेंड्स यहाँ पे जो सबसे पहला इन्वेस्टमेंट है, अगर आप Q S R business model के बारे में बात करें तो यहाँ पे फ्रेंचाइजी फी जो है आपको 10 लाख रुपये का देना पड़ता है और आर्किटेक्ट फी जो है पचहत्तर हज़ार रुपये का देना पड़ेगा और किचन इक्विपमेंट के लिए जो है यहाँ पे 10 लाख रुपए आपको देना पड़ेगा। इसके अलावा यहाँ पे किचन यूटेंसिल में जो है आपको 1.5 लाख रुपए खर्च होता है। यहाँ पे अगर आप करीम का Q S R business model के थ्रू अगर आप ओपन करते हैं यहाँ पे तो आपको बाईस लाख पच्चीस हज़ार रुपये यहाँ पे टोटल इन्वेस्टमेंट आने वाला है। इसके बाद अगर हम लोग देखें करीम के दूसरे बिजनेस मॉडल को यानी कि फाइन डाइन को, तो यहाँ पे जो आपका फ्रेंचाइजी फ़ी है आपको 15 लाख रुपये लगने वाला है। इसके बाद आर्किटेक्ट फ़ी जो है आपको एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये यहाँ पे आपका लगेगा। इसके बाद किचन इक्विपमेंट में जो है यहाँ पे 11 लाख रुपए आपको खर्च होने वाले हैं और किचन यूटेंसिल्स में जो है 2 लाख रुपए खर्च होंगे। तो यहाँ पे जो टोटल इन्वेस्टमेंट है फाइन डाइन का उनतीस लाख पच्चीस हज़ार है। इसके बाद हम लोग बात करेंगे करीम का, अगर आप प्रीमियम फाइन डाइन ओपन करना चाहते हैं तो इसके लिए क्या इन्वेस्टमेंट लगेगा। फ्रेंड्स यहाँ पे सबसे पहला फ्रेंचाइजी फी जो है 20 लाख रुपए आपको देने पड़ेंगे। देन इसका आर्किटेक्ट फी जो है 1.5 लाख रुपए आपको लगेगा और किचन इक्विपमेंट में जो है आपको 12 लाख रुपए खर्च करने पड़ेंगे और किचन यूटेंसिल्स में जो है आपको 2.5 लाख रुपए खर्च लगेगा। तो यहाँ पे जो टोटल इन्वेस्टमेंट है आपको 36 लाख रुपए आपको लगने वाले हैं अगर आप करीम का premium fine dine business model को अगर आप ओपन करते हैं। यहाँ पे देख रहे हैं ये अमाउंट कब कब पेमेंट करना है, यहाँ पे सारा चीज़ बताया गया। यहाँ पे जब आप पेमेंट करेंगे टोटल फ्रेंचाइजी फी तभी जो है आपका एग्रीमेंट जो है करीम के साथ में साइन होगा। यहाँ पे साफ साफ शब्दों में लिखा हुआ है, ठीक है ना। देन इसके बाद यहाँ पे जो आर्किटेक्ट फी है आपको कब देना, करीम कंपनी की तरफ से आर्किटेक्ट टीम जो है भेजे जाएंगे आपके साइट पे, वहाँ पे जो है पूरा इवोल्यूशन किया जाएगा और आपको पूरा डिजाइन हैंडओवर किया जाएगा कि आपको कैसे इंटीरियर करवाना है, कहाँ पे किचन होगा और कहाँ कहाँ आपको इलेक्ट्रिक वायरिंग करवाना है। ये सारी चीज़ें जो है आपको वहाँ पे एक डिज़ाइन प्रोवाइड किया जाएगा, तो आपको उसी के हिसाब जो है आपको पूरा डेवलपमेंट करवाना है। यहाँ पे जो किचन इक्विपमेंट्स है ये सारा जो है करीम के स्पेसिफाइड वेंडर से जो है आपको लेने पड़ेंगे और उन्हीं के वेंडर जो है आपके यहाँ पे आके जो है पूरा किचन में ये सारे इक्विपमेंट को सेटअप करके जाएंगे, ठीक है। इसके बाद किचन यूटेंसिल्स की बात करें तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ, by Karim specified vendor as per Karim standard, यानी कि फ्रेंड्स करीम के ही स्पेसिफाइड वेंडर है, आपको उन्हीं से ही परचेस करना पड़ेगा। क्लियर यहाँ तक। इसके अलावा भी आपका कुछ और इन्वेस्टमेंट होता है, वो इन्वेस्टमेंट मैं आपको दिखा दूं। यहाँ पे अब जब नीचे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं interior and furniture cost as per your taste लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है ना। देखिए यहाँ पे जो इंटीरियर और फर्नीचर कॉस्ट है ये जो है टोटली फ्रेंचाइजी को करना पड़ता है, तो फ्रेंचाइजी को यहाँ पे अलग से और इन्वेस्टमेंट लगने वाला है। जैसा आपका सिटिंग कैपेसिटी रहेगा उसके हिसाब से जो है आपको यहाँ फर्नीचर और इंटीरियर करवाने पड़ेंगे। देखिए यहाँ पे आपके पास में ऑप्शन प्रोवाइड करती है करीम कंपनी, यहाँ पे आप चाहें तो करीम के स्पेसिफाइड वेंडर से भी आप जो है इंटीरियर का वर्क करवा सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको लगता है कि करीम के स्पेसिफाइड वेंडर अगर ज़्यादा कॉस्ट ले रहे हैं इंटीरियर का, तो आप अपने लोकल वेंडर से भी ये काम करवा सकते हैं। इसके अलावा क्रॉकरीज में जो है यहाँ पे कुछ कुछ यहाँ पे इन्वेस्टमेंट आने वाले हैं, जैसे कि क्रॉकरीज में यहाँ पे क्यू एस आर मॉडल में फिफ्टी थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट लगेगा और यहाँ पे अगर फाइन डाइन की और देखें तो आपको एक लाख पचहत्तर हज़ार रुपये यहाँ पे लगने वाले हैं। और यहाँ पे प्रीमियम फाइन डाइन की बात करें तो आपको दो लाख रुपए यहाँ पे लगने वाला है। देन इसके बाद यहाँ पे जो आपका लास्ट जो इन्वेस्टमेंट है in shop and out shop branding के लिए यहाँ पे आपको क्यू एस आर मॉडल में सेवेंटी फाइव थाउजेंड का आपको इन्वेस्टमेंट आ जाता है। और यहाँ पे आपका फाइन डाइन के लिए बात करें तो एक लाख पच्चीस हज़ार का आपका इन्वेस्टमेंट लगता है। और यहाँ पे अगर प्रीमियम फाइन डाइन की ओर जाएँ तो आपको डेढ़ लाख का यहाँ पे टोटल खर्च है। तो यहाँ पे अगर टोटल इन्वेस्टमेंट देखें तो आपका क्यू एस आर के लिए जो है आपको तेईस लाख फिफ्टी थाउजेंड यहाँ पे लग रहा है और यहाँ पे आपको फाइन डाइन के लिए जो है बत्तीस लाख पच्चीस हज़ार लग रहा है। और यहाँ पे अगर प्रीमियम फाइन डाइन की बात करें तो फ्रेंड्स उनचालीस लाख पचास हज़ार यहाँ पे आपका लगने वाला है। फ्रेंड्स यहाँ पे आपको अलग से कॉस्टिंग इंक्लूड करना पड़ेगा इंटीरियर और फर्नीचर का, तो यहाँ पे आप दस लाख जो है आप इंक्लूड कर सकते हैं, तो सभी में आप यहाँ पे इंक्लूड कर देंगे तो फ्रेंड्स इसके हिसाब से जो है आपका यहाँ पे इन्वेस्टमेंट बढ़ जाएगा। यानी फ्रेंड्स अगर आप premium fine dine business model की तरफ जाते हैं तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पे कहीं ना कहीं फिफ्टी लैक्स का आपको टोटल इन्वेस्टमेंट आने वाला, फिफ्टी लैक्स से बढ़ भी सकता है, ये टोटली डिपेंड करता है कि आपके एरिया में इंटीरियर और फर्नीचर का कॉस्ट क्या है। और अगर हम लोग यहाँ पे सिर्फ फाइन डाइन की बात करें तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पे चालीस लाख का टोटल खर्च यहाँ पे आपका आने वाला है। और यहाँ पे अगर क्यू एस आर मॉडल की बात करें तो फ्रेंड्स आपको सत्ताईस लाख का यहाँ पे खर्च आ जाएगा। तो अब सबसे बड़ा क्वेश्चन कि सर इतना ह्यूज अमाउंट हम लोग इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो हमको क्या प्रॉफिट मिल सकता है? फ्रेंड्स प्रॉफिट जो है मैं आपको बताऊंगा, तो इससे पहले हम लोग देखेंगे कि यहाँ पे करीम जो कंपनी है आपको किस प्रकार से आपको सपोर्ट करती है और क्या-क्या जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी करीम कंपनी का होगा और आपका जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या-क्या होगा, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग करीम का जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी देखेंगे, यानी कि उनका क्या सपोर्ट आपके आउटलेट के लिए रहेगा। सबसे पहले Karim will provide trained kitchen staff. देखिए करीम जो है आपको ट्रेंड किचन स्टाफ आपको शुरू से ही प्रोवाइड करेगी ताकि आपका जो बिजनेस है फर्स्ट डे से ही ओपन रहे, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे देख रहे हैं Karim will provide man power training at Karim restaurant in Delhi to new staff. देखिए आप न्यू स्टाफ हायर करेंगे अपने restaurant के लिए, तो वहाँ पे जो है करीम आप लोगों को अपॉर्चुनिटी देती है कि आप अपने मेन पावर को डायरेक्टली करीम के दिल्ली ऑफिस में भेजिए, वहाँ पे जो है आपके मेन पावर की ट्रेनिंग की जाएगी, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे देख रहे हैं Karim will provide his architect support for outlet design. ये तो मैंने बताया था कि करीम जो है अपना आर्किटेक्ट टीम आपके साइट पे भेजेगी ताकि आपके आउटलेट का सही तरीके से डिजाइन किया जा सके, कैसा सिविल वर्क होगा, कैसा इंटीरियर वर्क होगा, कैसा इलेक्ट्रिकल काम होगा। तो ये सारी चीज़ के लिए करीम अपना आर्किटेक्ट जो है टीम इंगेज करती है। इसके अलावा यहाँ पे देख सकते हैं Karim will provide all kitchen equipment, setting up of the kitchen and making it functional will be responsibility by Karim specified vendor. देखिए सबसे बड़ा क्वेश्चन क्या रहता है, किचन में कौन कौन से इक्विपमेंट्स आपको रखने पड़ेंगे, तो इसके लिए आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है क्योंकि करीम ही जो है सारे किचन के इक्विपमेंट जो है प्रोवाइड करती है और इसके बिहाफ में जो भी पैसा लगेगा वो आपको पैसा करीम को पेमेंट करना पड़ेगा। इसके अलावा यहाँ पे देख सकते हैं Karim will provide creative if needed by partner for marketing. देखिए पार्टनर को मार्केटिंग के लिए कोई क्रिएटिव थिंग चाहिए तो कंपनी यहाँ पे आप लोगों को प्रोवाइड करती है। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि आपने restaurant ओपन किया है तो यहाँ पे कैसे लोगों को जानकारी होगी कि इस लोकेशन में जो है अभी Mughlai restaurant जो है करीम का ओपन हुआ है। तो यहाँ पे सेम चीज़ आप देख सकते हैं, three month support in digital marketing on F B and Insta, यानी कि Facebook और Instagram पे जो है डिजिटल मार्केटिंग एड चलाए जाएंगे कंपनी की तरफ से थ्री मंथ्स के लिए। यहाँ पे आपको सोचने की जरूरत नहीं है। तीन महीने के बाद जो है आपको अपना पैसा खर्च करके जो है Facebook और Instagram पे डिजिटल एड्स चलाने पड़ेंगे। देन इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं क्या लिखा हुआ है, Karim will provide full launching support by Karim Delhi six team. यानी आप अपने लोकेशन में Mughlai restaurant अगर करीम को ओपन कर रहे हैं तो यहाँ पे करीम की तरफ से जो है आपको पूरा फुल लॉन्चिंग सपोर्ट प्रोवाइड की जाती है। देन इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि Karim will help in tie up with local supplier of chicken and mutton, यानी कि आपका जो restaurant रहेगा तो वहाँ पे चिकन और मटन कहाँ से आएगा, तो इसमें कंपनी हेल्प करती है कि जो भी आपके लोकल वेंडर रहेंगे वहाँ से जो है आपको टाई अप करा देंगे, तो यहाँ पे आपको सप्लाई की दिक्कत नहीं होगी नॉन वेज की, ठीक है ना। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि L O I will be signed and location will be booked by paying up rupees three lakhs. यानी फ्रेंड्स फ्रेंचाइजी फ़ी जो भी होगा, जैसे दस लाख है, पंद्रह लाख है और बीस लाख का है, तो उसमें से जो है आपको तीन लाख का अमाउंट शुरू में आपको देना है बुक करने के लिए, तब आपको एल ओ आई मिलता है, यानी कि लेटर ऑफ इंटेंट जो है कंपनी की तरफ से आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। देन इसके बाद देख रहे हैं क्या लिखा हुआ, legal agreement will be signed by paying up total franchise fee. मैंने आपको बताया था कि आप टोटल फ्रेंचाइजी फी पेमेंट करेंगे तभी जो है एग्रीमेंट कंपनी के साथ में आपका साइन होगा। इसके अलावा जितने भी मसाला होते हैं, जितने भी कंपाउंड मिक्सेस है, ये सारा जो है मेन यानी कि हेड ऑफिस दिल्ली से ही जो है आपको सप्लाई किए जाएंगे। इस बात का आप याद रखिए, क्योंकि यहाँ पे करीम कंपनी जो है अपने टेस्ट में जो है किसी भी प्रकार का कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहती है। आप करीम के किसी भी Mughlai restaurant में चले जाइए, आपको सभी जगह पे टेस्ट सेम मिलने वाला है, क्योंकि फ्रेंड्स जितने भी मसाला होते हैं ये सारे जो है हेड ऑफिस दिल्ली से ही सप्लाई किए जाते हैं सभी restaurant में। इस बात का आप ध्यान रखिए। तो अब हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि पार्टनर यानी कि फ्रेंचाइजी को यहाँ पे क्या-क्या काम करवाने पड़ेंगे। जितना भी सिविल वर्क होगा, flooring, tiling, lighting, cladding, plumbing, drainage, exhaust, ducting, R O water, E T C.
ये सारे काम जो है फ्रेंचाइजी को करवाने पड़ेंगे। इसके अलावा करीम के अनुसार जो भी इंटीरियर डिज़ाइन प्रोवाइड किए गए होंगे उसका सारा काम जो है यहाँ पे फ्रेंचाइजी को करवाना पड़ेगा। Dining in crockeries and cutlery ये भी जो है अरेंजमेंट जो है फ्रेंचाइजी को करने पड़ेंगे। In shop and out shop branding as per the provided brand design ये भी फ्रेंचाइजी को करना पड़ेगा। यानी फ्रेंड्स जो भी मैंने ऊपर बताया ये सारे के अगेंस्ट में जो है जितना भी इन्वेस्टमेंट लगता है ये फ्रेंचाइजी को ही पेमेंट करना पड़ता है, तो इसलिए यहाँ पे सारी चीज़ दिए गए हैं, ठीक है। तो अब सबसे मेन इंपॉर्टेंट पोर्शन की सर यहाँ पे हम लोगों को कितना प्रॉफिट हो सकता है, तो फ्रेंड्स यहाँ पे प्रॉफिट का पूरा कैलकुलेशन जो है मैं आप लोगों को दिखाने वाला, तो आप लोग नेक्स्ट स्लाइड जो है ध्यान से देखिए। यहाँ पे जो सबसे पहला बिजनेस मॉडल था क्यू एस आर का, तो अगर आप उस बिजनेस मॉडल के साथ में आप जुड़ते हैं तो फ्रेंड्स आपको जो है 29% का नेट प्रॉफिट आपको मिलने वाला है। यहाँ पे कंपनी जो है आपको 8% का ब्रांड लॉयल्टी फी भी जो है नेट सेल पे आपको यहाँ पे लेती है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे नेट प्रॉफिट जो है आपको 29% का कैसे मिल सकता है, इसका पूरा आर ओ आई सीट जो है मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं करीम यहाँ पे जो है कंसिडर करती है कि आपके आउटलेट से 10 लाख का जो है मंथली सेल होगा। फ्रेंड्स इनके जो है सेल काफ़ी ज़्यादा होते हैं। मैं अगर धनबाद की बात करूँ तो फ्रेंड्स मंथली जो सेल है वो 15 से 20 लाख का सेल है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो है मिनिमम सेल ही कंसिडर किया गया है करीम कंपनी की तरफ से। तो यहाँ पे जो है एवरेज पर डे रेवेन्यू जो है 33,333 का कंसिडर किया गया है। तो यहाँ पे कॉस्ट ऑफ मटेरियल जो है 35% का आपको लगता है, यानी कि 3,50,000 रुपये का जो है आपका कॉस्ट ऑफ मटेरियल यहाँ पे लगने वाला है। तो यहाँ पे स्टाफ की सैलरी की बात करें क्यू एस आर मॉडल में, तो आपको एक शेफ़ रखना पड़ेगा और असिस्टेंट किचन स्टाफ जो है आपको 4 रखने पड़ेंगे। तो यहाँ पे शेफ़ का जो सैलरी है 27,000 यहाँ कंसिडर किया गया है और जो 4 स्टाफ रहेंगे उसका जो सैलरी है 72,000 यहाँ पे कंसिडर किया गया है। इसके अलावा यहाँ पे restaurant स्टाफ आपको 3 हायर करने पड़ेंगे, जिसके लिए यहाँ पे 36,000 रुपया सैलरी कंसिडर किया गया है। इसके अलावा यहाँ पे टोटल जो सैलरी है आपको 14% जो है यहाँ पे देना पड़ रहा है, यानी कि जो टोटल सैलरी है 1,35,000 का यहाँ पे निकल के आ रहा है। इसके अलावा करीम कंपनी जो है 8% का रॉयल्टी चार्ज करेगी, तो यहाँ पे अस्सी हज़ार रुपये आपको जो है रॉयल्टी कंपनी को देना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे जो 8% का जो आपका रॉयल्टी ये नेट सेल्स पे लेती है, तो मैंने आपको बताया कि यहाँ पे जो एवरेज सेल्स है यहाँ पे 10 लाख का है, तो 10 लाख का 8% अस्सी हज़ार हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे कॉस्ट ऑफ ऑक्यूपेंसी यहाँ पे कंसिडर किया गया, यानी कि आपने जो भी आउटलेट लिया होगा वो रेंट पे भी हो सकता है, तो यहाँ पे रेंट जो है उसका 1 लाख रुपया कंसिडर किया गया है। इसके बाद इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंस जो है यहाँ पे 50,000 का कंसिडर किया गया है। गैस का एक्सपेंस भी जो है 50,000 का ही कंसिडर किया गया है। पैकेजिंग मटेरियल में 3% का जो है कंसिडर किया गया है, यानी कि 30,000, और यहाँ पे डिलीवरी कॉस्ट जो है 3% कंसिडर किया गया है। और इसके अलावा मिसलिनियस एक्सपेंस भी जो है यहाँ पे 25,000 रुपये का कंसिडर किया गया है। तो टोटल जो एक्सपेंस है वो 77% यहाँ पे टोटल एक्सपेंस आने वाले हैं, यानी कि 10 लाख का टोटल सेल्स रेवेन्यू है तो आपका 7,70,000 रुपये यहाँ पे जो है आपका टोटल एक्सपेंस आने वाला है। और यहाँ पे जो नेट प्रॉफिट है आपका यहाँ पे 2,30,000 रुपये हो रहा है। तो यहाँ पे जो 2,30,000 है वो आपका 23% निकल के आ रहा है सेल्स रेवेन्यू का। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो प्रॉफिट कैलकुलेट किया गया है ये मिनिमम प्रॉफिट कैलकुलेट किया गया है। तो यहाँ पे जो आपका नेट प्रॉफिट है 23 से लेके 30% का आपका हो सकता है।
और इसी के हिसाब से यहाँ पे अगर एनुअली देखें तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो एनुअली है आपको यहाँ पे सत्ताईस लाख साठ हज़ार का आपका एनुअली प्रॉफिट होने वाला है। तो यहाँ पे इन्वेस्टमेंट जो है आपने कितना किया, तीस लाख का इन्वेस्टमेंट किया, प्रॉफिट वन ईयर का जो है यहाँ पे कितना आ रहा है, सत्ताईस लाख साठ हज़ार रुपया आ रहा है। यानी कि आपका जो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है पहले साल ही जो है 92% कवर हो गया। इसके बाद हम लोग करीम के दूसरे बिजनेस मॉडल फाइन डाइन के प्रॉफिट की बात करेंगे। फ्रेंड्स फाइन डाइन अगर आप ओपन करते हैं तो आप यहाँ पे 30 से 33% का जो है आप नेट प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। कैसे करेंगे, यहाँ पे हम लोग पूरा आर ओ आई सीट्स यहाँ पे देखेंगे। तो यहाँ पे भी जो है कंपनी आपसे 8% का ब्रांड रॉयल्टी फी आपसे लेती है। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो आर ओ आई सीट है, यहाँ पे जो एवरेज सेल्स है पर मंथ का यहाँ पे 18 लाख रुपए कंसिडर किया गया फाइन डाइन में। यहाँ पे जो आपका एवरेज पर डे का रेवेन्यू है साठ हज़ार का आ रहा है और यहाँ पे जो कॉस्ट ऑफ मटेरियल है थर्टी फाइव परसेंट है, तो कॉस्ट ऑफ मटेरियल जो है आपका छः लाख तीस हज़ार का आपका लग जा रहा है। यहाँ पर भी आपको एक शेफ रखना पड़ेगा, पाँच किचन स्टाफ रखने पड़ेंगे और पाँच restaurant स्टाफ आपको रखने पड़ेंगे। तो यहाँ पे जो टोटल सैलरी आपका दस परसेंट का आपका जा रहा है और यहाँ पे रॉयल्टी जो है कंपनी आठ परसेंट आपसे ले रही है। और यहाँ पे जो कॉस्ट ऑफ ऑक्यूपेंसी यानी कि रेंट है जो लगेगा आपका आउटलेट का वो डेढ़ लाख कंसिडर किया गया है। इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंस पचहत्तर हज़ार का और गैस का भी एक्सपेंस जो है पचहत्तर हज़ार का कंसिडर किया गया है। इसके अलावा पैकेजिंग मटेरियल और डिलीवरी कॉस्ट जो है तीन तीन परसेंट का कंसिडर किया गया है। यानी टोटल जो एक्सपेंस है सत्तर परसेंट का आपका टोटल एक्सपेंस आ रहा है और जो नेट प्रॉफिट है वो तीस परसेंट का यहाँ पे आ रहा है। तो यहाँ पे जो आपका नेट प्रॉफिट है पाँच लाख पैंतीस हज़ार रुपये का आपका होने वाला है अगर आप फाइन डाइन करीम का ओपन करते हैं तो। इसके बाद हम लोग करीम के तीसरे business model premium fine dine का जो है आर ओ आई सीट देखेंगे। फ्रेंड्स यहाँ पे अगर आप प्रीमियम फाइन डाइन ओपन करते हैं, यहाँ पे जो एवरेज सेल्स रेवेन्यू है पर मंथ का चौबीस लाख का कंसिडर किया गया। अगर पर डे की बात करें तो एटी थाउजेंड आपका निकल के आ रहा है। इसके अलावा बहुत सारे ओकेशन टाइम में जो है ये आपका डेढ़ से दो लाख भी आपका पर डे का सेल्स भाग जाता है। मैं ये जो आपको सेल्स बता रहा हूँ फ्रेंड्स, ये मैं धनबाद के हिसाब से बता रहा हूँ क्योंकि धनबाद में ऑलरेडी एक करीम का Mughlai restaurant है, वहाँ का जो ओकेशनल सेल है वो आपका दो लाख प्लस का है। तो फ्रेंड्स इसके हिसाब से यहाँ पे जो पर डे का सेल्स है प्रीमियम फाइन डाइन का सही कंसिडर किया गया है कंपनी की तरफ से, ठीक है। तो यहाँ पे जो कॉस्ट ऑफ मटेरियल है ये भी आपका पैंतीस परसेंट यहाँ पे लगने वाला है और प्रीमियम फाइन डाइन में जो है आपको दो सेफ रखने पड़ेंगे और किचन के लिए जो स्टाफ है आपको छः रखने पड़ेंगे। देन इसके अलावा restaurant स्टाफ जो है आपको सेवन रखने पड़ेंगे। टोटल जो सैलरी के अगेंस्ट में जो है आपका ग्यारह परसेंट का खर्चा आ रहा है और रॉयल्टी जो है कंपनी यहाँ पे आठ परसेंट का चार्ज करेगी। तो टोटल सेल्स पे चार्ज करती है, तो जो भी आपका नेट सेल्स होगा उसका जो है यहाँ पे आठ परसेंट आपको निकालना पड़ेगा। और कॉस्ट ऑफ ऑक्यूपेंसी यानी कि रेंट कितना होगा, यहाँ पे दो लाख का रेंट कंसिडर किया गया आपके आउटलेट का। और इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंस जो है एक लाख का, गैस का एक्सपेंस एक लाख का और पैकेजिंग एंड डिलीवरी कॉस्ट में यहाँ पे तीन तीन परसेंट का कंसिडर किया गया। इसके अलावा मिसलेनियस खर्च भी यहाँ पे सेवेंटी फाइव थाउजेंड का कंसिडर किया गया है। तो टोटल एक्सपेंस की बात करें तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपका सेवेंटी वन परसेंट का जो है टोटल एक्सपेंस है और यहाँ पे जो नेट प्रॉफिट है आपका उनतीस परसेंट निकल के आ रहा है। यानी फ्रेंड्स अगर आप प्रीमियम फाइन डाइन करीम का ओपन करते हैं तो आप मंथली जो है छः लाख नवासी हज़ार आप अर्न कर सकते हैं मंथली। और अगर हम लोग इसको एनुअली कैलकुलेट करते हैं फ्रेंड्स, आप eighty two lakhs sixty eight thousand जो है आप एनुअली अर्न कर सकते हैं प्रीमियम फाइन डाइन से। फ्रेंड्स ये जो भी आर ओ आई सीट्स मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ ये कंपनी की तरफ से कैलकुलेट किया गया है। कंपनी भी यहाँ पे सर्वे करती है, इनके जितने भी आउटलेट्स अभी इंडिया में चल रहे हैं ये सारे आउटलेट का सर्वे करती है और उसी के हिसाब से जो है पर डे और पर मंथ का सेल्स यहाँ पे निकालती है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे सबसे पहले एक बात मैं क्लियरिफाई कर दूं कि फ्रेंड्स अभी करीम के फ्रेंचाइजी को लेके बहुत सारे फ्रॉड मार्केट में चल रहे हैं, तो आप किसी भी जो है अननोन लिंक पे क्लिक करके जो है आप करीम के फ्रेंचाइजी के लिए अप्लाई ना करें। तो अब हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं कि अगर आप करीम का फ्रेंचाइजी लेके Mughlai restaurant ओपन करना चाहते हैं तो आप कंपनी से कैसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। फ्रेंड्स सबसे पहले आपको कंपनी के ऑफिशियल Website पर आना पड़ेगा। ये है कंपनी का ऑफिशियल Website. आप नीचे में आएंगे तो यहाँ पे एक नंबर दिया गया, आप इस नंबर पर कॉल कीजिएगा ना तो आपको पूरी जानकारी दी जाएगी फ्रेंचाइजी के बारे में, या फ्रेंचाइजी को जो भी देखता होगा तो उस कंसर्न पर्सन का नंबर आपको प्रोवाइड किया जाएगा और आपको सारी जानकारी दी जाती है। तो फ्रेंड्स अगर इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन हो तो फ्रेंड्स आप लोग मुझे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं। और फ्रेंड वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए ताकि फ्रेंड जिन लोगों को नहीं जानकारी उन लोगों को जानकारी हो सके। बस आज के लिए इतना ही इस वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद।